हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 का Lesson-7 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर हम बात करेंगे प्राचीन भारत में इतिहास लेखन परंपराओं के बारे में। जब हम भारत के इतिहास के बारे में बात करते हैं तो हर एक जगह का अपना एक इतिहास होता है, इतिहास लिखने का तरीका होता है। तो भारत का इतिहास किस प्रकार से लिखा गया, किस प्रकार से व्यक्त किया गया और अलग-अलग इतिहासकारों का क्या मानना है, इसके बारे में इस चैप्टर के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है और अक्सर इस चैप्टर में से क्वेश्चन यही बनकर आता है कि प्राचीन भारत में इतिहास लेखन परंपराओं को बताइए, किस प्रकार से इतिहास लिखा गया भारत का, इसके बारे में बताइए। प्राचीन भारत इतिहास लेखन के स्रोत क्या थे, किस आधार पर इतिहास को तैयार किया गया, इसको बताइए। अब देखो, जब भी आप हिस्ट्री पढ़ोगे ना तो हमेशा एक स्रोत के बारे में हम बात करते हैं कि किस बेस पे, किस आधार पे आप इस चीज़ को ऐसा बोल रहे हो। ठीक है, स्रोत क्या है। हम कहते हैं कि हड़प्पा के जो नगर थे वहाँ की जो लिपियाँ मिली हैं वो पढ़ी नहीं जा सकी, ठीक है, या फिर उनके वहाँ पे जो मिले हैं चीज़ें वो सारे मतलब मृत भांड टूटे थे फूटे थे, जो भी चीज़ हम बोलते हैं कि उसका उपयोग इस प्रकार से था, तो उसका स्रोत क्या है। तो वहाँ पे हमेशा जब भी हम स्रोत के बारे में बात करते हैं ना तो दो तरह के स्रोत आते हैं, तो पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत आते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता के संदर्भ में ना ज़्यादातर जो स्रोत हैं, मतलब 99.9% जो स्रोत हैं वो पुरातात्विक स्रोत हैं। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं स्रोत के बारे में कि पुरातात्विक स्रोत के आधार पर हम बोल रहे हैं या साहित्यिक स्रोत के आधार पर बोल रहे हैं। तो हड़प्पा सभ्यता के संदर्भ में वहाँ पे साहित्यिक स्रोत हमें देखने के लिए नहीं मिलता है। पर जब हम बात करते हैं प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में तो वहाँ पे किस प्रकार का स्रोत है, किस आधार पे हम उन चीज़ों को बताते हैं कि भारत एक इतना विकसित था, सोने की चिड़िया थी, इस तरह के राजा महाराजा थे, किस आधार पे हम बोलते हैं, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल से समझते हैं। इतिहासकारों का मानना है कि प्राचीन काल में जो भारत का इतिहास लेखन था वो इतिहास लेखन से अभिन्न थे। जो भारतीय लोग थे वो इतिहास लेखन कला से अभिन्न थे। अभिन्न मतलब क्या, जिनको जानकारी नहीं था कि किस तरह से इतिहास लिखा जाना है। यहाँ पे डायरेक्टली जो भी इतिहासकार थे, जो पूर्वी इतिहासकार आए, जो बाहर से वेस्टर्न, वेस्टर्न हिस्टोरियंस आए, ठीक है, अरब, अरब की तरफ से जो इतिहासकार आए, उन सब का ये मानना था कि जो भारत के लोग हैं, भारतीय जो लोग हैं, उनको लेखन कला से भिन्न थे, लिखना नहीं जानते थे, इतिहास लेखन जैसी कुछ चीज़ें नहीं थी, उन्होंने कभी भी अपना इतिहास लिखा नहीं और वो सिर्फ कहानी के ऊपर में चलते थे, कहानी गढ़ते थे, इसके ऊपर में चलते थे, ये मानना था। ये चीज़ें यहाँ पर दिखाई जाती है। अल बरूनी, जिन्होंने तक, तहकीक हिंद करके किताब लिखी थी, तहकीक हिंद, अल बरूनी का मानना था कि हिंद इतिहास, जो हिंदू लोग थे ना, ऐतिहासिक तिथिक्रम के प्रति उदासीन थे। कुछ भी घटना घटा तो उसका एक डेट होता है कि इस डेट को ये हुआ। 26/11 हम बात करते हैं, ठीक है, 26/11 हुआ, 9/11 कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी हम इन घटनाओं के बारे में बात करते हैं ना, तो घटनाओं के ऊपर डेट होता है कि 9/11 घटना ये इस डेट में घटी, ठीक है, एक डेट होता है प्रॉपर, एक घटना का डेट होता है, तिथिक्रम होता है। तो यहाँ पे अलबरूनी का ये मानना था कि जो हिंदू ऐतिहासिक तिथिक्रम है ना, वो तिथिक्रम के प्रति उदासीन थे, उनको सही से डेट वेट के बारे में जानकारी नहीं है। जब भी हम कुछ बोलते हैं कि मोदी जी इस साल में प्रधानमंत्री बने, तो इस साल में कब बने भैया? 2014 में बने। एक चीज हुआ, डेट हुआ, भारत कब आजाद हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ। तो एक तिथि क्रम है, ठीक है, कि इस डेट के अंदर में ये चीजें हुआ, ऐसे इस तरह से आगे बढ़ा, तो एक तिथि क्रम है जिससे हमें समझ में आता है कि अच्छा हम इस टाइम पीरियड के बारे में पर्टिकुलर बात कर रहे हैं। तो अलबरूनी का ये मानना था कि जो हिंदू ऐतिहासिक लोग हैं या हिंदू ऐतिहासिक तिथि क्रम के बारे में बात करोगे, हिस्ट्री को पढ़ोगे उनके या उनके हिस्ट्री से रिलेटेड चीज़ें देखोगे, तो वो तिथि क्रम के प्रति उदासीन थे, उनको तिथि के बारे में जानकारी नहीं था, डेट के बारे में जानकारी नहीं था। उनसे जब भी कोई ऐतिहासिक बात पूछी जाती है तो वो उत्तर नहीं देते हैं और कहानियां गढ़ने लगते हैं, ये अलबरूनी का मानना था। ठीक है, यहाँ पे जैसे अलबरूनी डायरेक्टली पॉइंट आउट करता है कि ऐतिहासिक तरह से कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाए कि ये किस प्रकार से हुआ, तो वो कहानी गढ़कर बताएंगे, ये ऐसा हुआ, इसने ऐसा किया, इसने ऐसा किया, कब हुआ, कैसे हुआ, किसने किया, तो उसके ऊपर में क्वेश्चन पूछने पर सिर्फ कहानियां गढ़ते हैं, वो उत्तर नहीं देते, ये अलबरूनी का मानना था। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ये मैं मतलब थोड़ा सा आपको बेस बता रहा हूँ कि भारत के संदर्भ में जो अलग-अलग इतिहासकार थे उनका क्या मानना था। तो कुछ इतिहासकार मानते थे कि भारतीय लोग लेखन कला से अभिज्ञ थे, उनको लेखन कला के बारे में जानकारी नहीं था। वहीं पे अलबरूनी जिन्होंने तहकीक हिंद करके पुस्तक लिखी, उनका ये मानना था कि वो तिथि क्रम के प्रति उदासीन थे, उनको जो भी कुछ पूछा जाता तो उसमें कहानियां गढ़ते थे, इस तरह से उनका ये मानना था। वहीं पर हम देखें लीवी, टेटियस और हेरोडोटस जैसे जो इतिहासकार थे वो आधुनिक इतिहास जो इतिहास लेखन है उससे निकटता का संबंध रखते थे। देखो इतिहास लेखन लिखने का एक तरीका होता है कि किस तरीके से इतिहास लिखा जा रहा है। आप जब MHI-03 पढ़ रहे हो तो स्टार्टिंग के चैप्टर्स में आपको मैंने सिखाया था, बताया था, अगर आपने नहीं देखा वीडियो तो प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देखें। और आप अगर एग्जाम की तैयारी करो, दिसंबर 2023 में जो एग्जाम होना है उसके लिए तैयारी कर रहे हो, तो मैं आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट ये करूंगा कि आप हमारे The E Nub चैनल को ज्वाइन जरूर करें, मेंबरशिप जरूर लें। वहाँ पे कुछ प्रीमियम वीडियोज़ हैं उनको जरूर देखें, जिसमें आपको लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस जरूर देखनी चाहिए। अगर आप एक वीडियो लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस देखते हो तो आपका पूरा जो सिलेबस है ना MHI-03 का या फिर किसी और बुक का, वो ईजिली कवर हो जाएगा। अगर आप उसके अंदर में बताई चीज़ों को फॉलो अप करते हो बहुत आसानी से आप कवर कर लोगे, फालतू जगह जाने की जरूरत नहीं रहेगा। और अगर आपको MA History का नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली आप गूगल ब्लॉगर पे जा सकते हो या क्वेरा पे जा सकते हो, यहाँ से आप नोट्स ले सकते हो। ठीक है, समझ में आता है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे ना जैसे इतिहास लिखने लेखन का एक तरीका होता है कि किस तरीके से इतिहास लिखा जाना है। ऐसा नहीं होता कि कुछ भी आपने बता दिया। जैसे हमारी कमी यही थी कि हमने कुछ भी बता दिया कि इस समय पैसा हुआ था, इस समय पैसा हुआ था, कुछ भी बता दिया। एक तिथि क्रम हमने कभी डिफाइन नहीं किया, एक प्रॉपर तरीका को हमने कभी फॉलो नहीं किया। हमने ना अपनी किस्सों कहानियों के अंदर में अपने इतिहास को रखा। ठीक है, किस्सों कहानियों के अंदर में इतिहास को रखने के कारण से अलबरूनी जैसे जो इतिहासकार थे उन्होंने इसको पॉइंट आउट किया, कुछ अन्य इतिहासकार थे उन्होंने इसको लेकर पॉइंट आउट किया। ये एक सबसे बड़ा रीजन यहाँ पे देखा जाता है भारतीय इतिहास के संदर्भ।
तो लीवी, टेटियस और टेसिसस और हेरोडोटस जैसे जो इतिहासकार थे, उनका इतिहास लेखन अगर देखा जाए तो काफ़ी निकटता का संबंध रखता था आधुनिक इतिहास लेखन से। जो आधुनिक इतिहास लेखन का तरीका था उससे काफ़ी हद तक रिलेटेड यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। परंतु फिर भी यहाँ पे देखोगे पाश्चात्य लेखन के अंदर में कहीं कहीं काल्पनिकता देखने के लिए मिल जाती है। कभी भी हम इतिहास लेखन के अंदर में ना काल्पनिकता के बारे में बात नहीं करते, हमेशा फैक्ट के बारे में बात करते हैं कि ये चीज़ ऐसी हुई होगी तो उसके आधार पे ऐसी चीज़ें हम बताते हैं फैक्ट के आधार पर। अगर मैंने पीछे की कुछ वीडियोस अगर आप देखोगे मेरी, तो मैंने आपको बताया था कि हड़प्पा सभ्यता के अंदर में या भी भारत के किसी और जो पुरातात्विक स्थल है उसको अगर आप देखोगे, सर्च आउट करोगे, तो वहाँ से जो भी हमें स्रोत मिलते हैं उसको हम कल्पना के आधार पर बताते हैं कि ये चीज़ ऐसी रही होगी। मान के चलो मुझे कोई बर्तन मिला, ठीक है, कोई टूटा हुआ बर्तन मिला, तो अब यहाँ पे तीन अलग अलग इतिहासकार है। एक इतिहासकार का मानना है ये वाला जो बर्तन है कटोरी है, इसके अंदर में राजा पानी पीता होगा। दूसरे इतिहासकार का मानना है कि यहाँ पे ये जो कटोरी मिली है ना, ये एक निम्न वर्ग का होगा कटोरी, क्योंकि ये बहुत ज्यादा नीचे मिली, कुछ और नहीं मिला है, इस घर के अंदर सिर्फ एक ही कटोरी थी, तो शायद जो व्यक्ति होगा ना वो निम्न वर्ग का होगा, और ये कटोरी नहीं होगा, ये कोई बर्तन होगा, मतलब बड़ा सा बर्तन होगा, उसका पार्ट है, ये मान लिया। दो अलग अलग विचारधारा आ गई। तीसरा मान लो मैं भी वहां पे हूँ, मैंने अपनी विचारधारा दे दी कि भैया ये जो है ना कटोरी वटोरी बर्तन नहीं है, ये घर के बाहर मिला, क्या पता जानवरों के लिए रखा गया हो, ठीक है, कुत्ता बिल्ली भेड़ बकरी जो पाला होगा उसके लिए रखा गया हो। तो तीन अलग अलग विचारधाराएं हैं, क्योंकि हमें एग्जैक्ट नहीं पता, किसी किताब में लिख कर नहीं दिया कि भैया ये वाला जो बर्तन है ना इस शेप का, इसका हम उपयोग इस प्रकार से करते हैं। तो हम यहाँ पे कल्पना का उपयोग करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ पुरातात्विक स्रोत, ठीक है, वो चीजें चल जाता है। पर कहीं भी हिस्ट्री के अंदर में हम चीजों को बता रहे होते हैं ना, तो वहां पे कल्पना की जरूरत नहीं पड़ती। अगर आप कल्पना करते हो तो वहां पे आधुनिक इतिहास लेखन के अंदर में उसको शामिल नहीं किया जाता, ये चीजें देखा जाता है। पर फिर भी अगर देखोगे तो लीवी, टेटिटस और हेरोडोटस के जो इतिहास लेखन थे उसके अंदर में आधुनिकता इतिहास से तो संबंध था, पर कहीं ना कहीं वो काल्पनिकता भी देखने के लिए हमें मिल जाता है उनके इतिहास लेखन के अंदर, ठीक है। कई भारतीय इतिहासकार थे, सिर्फ अगर आप कई भारतीय इतिहासकारों को देखोगे तो सिर्फ कलहन द्वारा रचित जो रजत रंजनी थे ना, वो आधुनिक इतिहास के करीब माना जाता है कि ये जो इतिहास लेखन था रजत रंजनी रगनी, ये काफी हद तक आधुनिक इतिहास लेखन का जो तरीका है, किस तरीके से इतिहास को प्रेजेंट करना है, उसके काफी हद तक निकट माना जाता है रजत रंजनी, जो कलहन के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। पाश्चात्य लेखन होता क्या है, यहाँ पे मैंने बताया आपको पाश्चात्य लेखन। पाश्चात्य लेखन होता क्या है, तो पाश्चात्य दर्शन की बात करो तो प्रमुख विशेषता ये होती है कि इसमें ज्ञान के ऊपर में अधिक बल दिया जाता है कि आपको नॉलेज क्या मिल रहा है, ठीक है। विद्वान जो पाश्चात्य विद्वान होते हैं उनका उद्देश्य होता है कि प्रज्ञावान और बुद्धिमान व्यक्ति बनाना मेन मोटिव होता है। देखो जब भी हम हिस्ट्री लिखते हैं ना तो ऐसा नहीं होता ना कुछ भी लिख दिया, कार्टून थोड़ा ना बना रहे हो, कहानी थोड़ा ना लिख रहे हो, सीरियल थोड़ा ना लिख रहे हो, इंडियन सीरियल सीरियल की एक बार में चार शादी करवाना ऐसे करके, ये चीज़ नहीं होती। तो वहाँ पे जब हिस्टोरियन लिखता है ना तो सबसे पहला मेन मोटिव होता है कि अगर मैं कोई चीज़ लिख रहा हूँ तो उससे कितने लोगों को मैं जागरूक कर सकता हूँ, कितने लोगों को मैं अधिक ज्ञान दे सकता हूँ। उनका मेन मोटिव, मोटिव होता है नॉलेज को फोकस करना, नॉलेज को फोर्स आउट करना कि हम कितने ज़्यादा नॉलेज को प्रेशराइज कर रहे हैं, फोर्स आउट कर रहे हैं, जिससे लोगों तक उसकी रीचेबिलिटी बढ़ सके, लोग उससे ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट हो सके, समझ सके, पढ़ सके, नॉलेज अपना बूस्ट कर सके, ये मेन रहता है। तो जो भी इतिहास लिखा जाता है ना वो पाश्चात्य दर्शन के संदर्भ में लिखा जाता है, पाश्चात्य विद्वानों का उद्देश्य ये रहता है, तो इसके आधार पर यहाँ पे लिखा जाता है। ठीक है, समझ में आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा डिटेल में इसको कवर करते हैं। और रिक्वेस्ट यही रहेगा, अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम अच्छे से और मेहनत कर पाते हैं वीडियो बनाने के लिए, तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और जो हमारा The E Nub का चैनल है वो ऑलमोस्ट साठ हज़ार के करीब पहुँच चुका है, इसको हम जल्दी जल्दी एक लाख के करीब में ले जाना चाहते हैं, ये हमारा गोल है। तो रिक्वेस्ट यही रहेगा कि आप भी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक सब्सक्राइब करवाएं, आसपास के ग्रुप में भेजें, जो भी आप फ़ोन यूज़ करते हो, जो भी आपका ग्रुप है उसमें भेजें, जिससे उनका भी नॉलेज बूस्ट हो। और आपको अगर IGNOU से रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए, ड्यू से रिलेटेड अपडेट चाहिए, कोई एग्जाम असाइनमेंट से रिलेटेड अपडेट चाहिए, तो नब इन्फो को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पर आपको सारे अपडेट उसके रिलेटेड मिलने वाले हैं टाइम टू टाइम। और अगर आपको MA History का नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली गूगल ब्लॉगर पे जाना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर में वीडियो के आपको लिंक मिल जाएगा गूगल ब्लॉगर का, या फिर आप क्वेरा पे जा सकते हो The E Nub के, वहाँ से भी आपको MA History का नोट्स मिल जाएगा। चलिए आगे हम पढ़ते हैं। स्त्रियों, स्त्रियां जो थी वो भी इस तरह के इतिहास लेखन में सहयोग दिया करती थी। भारतीयों जो थे तिथि क्रम के अपेक्षा युग परंपरा को मानते थे। अगर देखोगे भारत के संदर्भ में तो हम बात करते हैं कि रामायण हुआ, महाभारत हुआ, ठीक है, तो यहाँ पे हमने युगों के बारे में बात किया, द्वापर युग, त्रेता युग, कलयुग। यहाँ पे हमने ना पूरे टाइम पीरियड को एक युग के अंदर में कन्वर्ट कर दिया कि कलयुग चल रहा है, ठीक है, द्वापर युग चल रहा है, त्रेता युग चल रहा है, ठीक है, इस तरह से हमने सतयुग चल रहा है, इस तरह से हमने एक युग के अंदर में कन्वर्ट करके रखा और उसी के हिसाब से हम आगे बढ़ते चले गए, ठीक है, उसी के हिसाब से अपना इतिहास हमने तैयार किया। तो जिसके कारण से हमें तिथि क्रम का ना कोई उतना महत्व हमने नहीं दिया। भारत के जो हजारों वर्ष का इतिहास अगर आप देखोगे तो तिथियों और तारीखों का कोई महत्व नहीं दिया गया। इसका मेन रीजन ये था कि हम यहाँ पे युग के बारे में बात करते हैं। राम जी का जन्म कब हुआ तो द्वापर युग में हुआ, महाभारत कब हुआ तो त्रेता युग में हुआ। इसमें अगर कोई गलती हो तो अपना देख लेना, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है अभी, मैं वो आपको यहाँ पे बस बोल रहा हूँ एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो हम वहाँ पे युग में बारे में बात करते हैं। और आज के समय में आप बोलोगे कि भैया आपका जन्म कब हुआ, तो आप बताओगे भाई पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ अंठावन को जन्म हुआ, ठीक है, ये बताओगे। तो इस तरीके से मतलब ये किसी का जन्म कब हुआ तो दो हज़ार एक को ही हुआ भैया, एक जनवरी दो हज़ार एक को हुआ, एक जनवरी दो हज़ार दो को हुआ। इस तरीके से हमने अपना डेट ऑफ बर्थ बताया। पर यहाँ पे जब हम राम जी के बारे में बात कर रहे हैं, किसी और चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, नॉट ओनली राम जी, या जो भी उस टाइम पीरियड के अंदर में रहा होगा, तो हम ये बोलते हैं द्वापर युग के अंदर में उसका जन्म हुआ था, त्रेता युग के अंदर में उसका जन्म हुआ था, ठीक है, सतयुग के अंदर में जन्म हुआ था। सतयुग एक दिन का तो था नहीं, कितना पड़ा था, उसके अंदर में कब जन्म हुआ ये एग्जैक्ट नहीं पता। तो वहां पे तिथियों को महत्व नहीं दिया, डेट को महत्व नहीं दिया गया भारत के इतिहास लेखन के, ठीक है।
इसलिए तिथि क्रम से लिखा हुआ इतिहास उपलब्ध नहीं है भारत के अंदर में। जो इतिहासकारों के द्वारा बोला जाता है कि तिथि क्रम से लिखित इतिहास भारत के अंदर में उपलब्ध नहीं है और उनसे कुछ भी क्वेश्चन पूछे जाने पे कहानी गढ़ते हैं, इसका मेन रीजन यहाँ पे आपको समझ में आ जाता है। ब्राह्मण, बौद्ध और जैन धर्म के अतिरिक्त ऐतिहासिक ग्रंथ, लौकिक साहित्य, उस समय के सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक, आर्थिक जीवन के बारे में हमको जानकारी देते हैं। अब देखो उस समय की जो सामाजिक जीवन है किस प्रकार का था, राजनीतिक जीवन किस प्रकार का था, धार्मिक, सांस्कृतिक, आर्थिक जीवन किस प्रकार का था, इसका जानकारी का स्रोत क्या है। तो जो भी ब्राह्मणों के द्वारा लिखा गया ग्रंथ था ना, उसके जरिए हमें जानकारी मिलता है। बौद्ध, जैन धर्म के द्वारा लिखा गया जो भी धार्मिक ग्रंथ था उसके हमें जरिए से जानकारी मिलता है। ऐतिहासिक ग्रंथ थे या लौकिक साहित्य थे, उनके द्वारा हमें इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी मिलता है। कभी मैं डिटेल से ना आपको एक स्रोत वाला वीडियो बना के लाऊंगा आपके लिए, जिसमें हम बात करेंगे कि हिस्ट्री के अंदर में कौन-कौन से स्रोत को हम पॉइंट आउट करके चलते हैं, यात्रा वृत्तांत कौन-कौन से आते हैं, चीनी यात्रा वृत्तांत कौन से हैं, यूरोपियन यात्रा वृत्तांत कौन से हैं, स्रोत के अंदर में पुरातात्विक स्रोत के अंदर में मृत भांड में कौन से आते हैं, क्या कैसे है, पूरा मतलब ना डिटेल से डेढ़ दो घंटे की वीडियो बन सकती है। अच्छे से मैं कभी किसी वीडियो के अंदर में कवर करवाऊंगा, जहां पर आप एक बार देखोगे आपको पूरा जो स्रोत का रिलेटेड टेंशन है वो खत्म ही हो जाएगा। ठीक है, किसी और वीडियो के अंदर हम उसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। प्रोफेसर ए के बॉर्डर के द्वारा एक बुक लिखी गई, एन इंस्टीट्यूशन इंट्रोडक्शन और टू इंडियन हिस्टोग्राफी करके ऐसा बुक लिखा गया। बम्बई उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर में बुक आया, जिसके अंदर में बात किया जाता है कि भारतीय इतिहास को तिथिक्रम के आधार पर आधार के पर देने का प्रयास किया। जो प्रोफेसर ए के बॉर्डर थे, इनके द्वारा जो बुक लिखी गई ना, इन्होंने भारतीय इतिहास को यहाँ पे लेके चले, भारतीय इतिहास को बताया इन्होंने, और भारतीय इतिहास का जो तिथिक्रम क्या हो सकता है, कौन सी डेट पे कौन सा इवेंट घटा होगा, इसको यहाँ पे तिथिक्रम देने का आधार इन्होंने प्रयास किया कि कौन सी डेट को क्या चीज़ कैसे हो सकता है, वो यहाँ पे बनाने का प्रयास किया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्राचीन भारत का इतिहास अधिकांश जो है साहित्यिक धार्मिक था। ठीक है, साहित्यिक धार्मिक आधार पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं यहाँ पे, जिसके अंदर में ऋग्वेद साहित्यिक वेदों के सर्वाधिक प्राचीन ग्रंथों में से आ जाता है। वेद संस्कृति विद धातु से बना हुआ था, जो वेद होता है ना वो विद धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है जानना, लोगों को जानना, जागरूक करना, ये जानना होता है वेद का मतलब। वेदों की जो संकलन करता थे उनको वेद व्यास माना जाता है, जिन्होंने इकट्ठा करके वेद को बनाया, जिन्होंने वेद लिखा, ठीक है, बांटा, उस संकलन करता जिन्होंने है उनको वेद व्यास के तौर पे जाना जाता है। वेद व्यास के बारे में मैंने बायोग्राफी पढ़ाया था, ठीक है, तो वेद व्यास की बायोग्राफी अगर नहीं देखा है आपने तो आपको नव इन्फो पे मिल जाएगा, वहां पे जाके देख सकते हैं।
कुछ लोगों को जैसे वेदों को जो लिखने वाले थे ना, उनको ओपुरुष ओपुरुष या फिर देवकृत माना जाता है। ओपुरुष मतलब क्या होता है कि देव है, मतलब ओपुरुष मतलब क्या, वो मनुष्य नहीं है, पुरुष नहीं है, मनुष्य नहीं है। अगर कोई मनुष्य नहीं है तो क्या है, वो देव है, देवकृत माना जाता है। देवों को मतलब वेदों को लिखने वाले को हम यहाँ पे देव तुल्य माने, देव के समान माने, देव ही मानकर चलते हैं, ये यहाँ पे देखा जाता है। इनकी जो रचना हुई देव वेदों की, वो 1500 ईसा से लेकर 1000 ईसा के पूर्व के बीच में मानी जाती है। वेदों की जो कुल संख्या है वो चार है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, चार वेद आ जाते हैं यहाँ पे। चारों वेद का अलग अलग मतलब है, अर्थ है, यहाँ पे निकल कर आता है। ऋग्वेद में जो लेखन मिलता है वो उच्च कुछ वह ऋचाओं का रूप में संकलित है। जो लेखन है ना, जो वहाँ पे जो भी चीजें लिखा गया है वो ऋचाओं के रूप में संकलित है। ऋचाएं क्या होती है? ऋचाएं मतलब श्लोक होता है, मंत्र होता है। ऐसा नहीं कि कहानी की तरह लिख दिया कि ये वाला पहले घटना ऐसा हुआ, राजा ने उसको मार दिया, इस तरीके से नहीं लिखा गया। वहां पर ऋचाओं के रूप में लिखा गया, मतलब श्लोक मंत्र के रूप में उसको लिखा गया, जिसके आधार पर आप उसको पढ़ते हो मंत्र के रूप में। और आज के समय में अगर ऋग्वेद देखा जाए, किसी भी वेद को उठा के देख लो, तो सभी कहीं ना कहीं ऋचाओं के रूप में ही संकलित है। ऋचाओं के अंदर में वेद को हम श्लोक या मंत्र के रूप में उसको रखते हैं, मंत्र के रूप में लिखते हैं। कम शब्द में हम ज़्यादा बात ज़्यादा बातें उसमें लिख डालते हैं, ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है। इसके अंदर में ऋग्वेद की अगर आप बात करते हो तो इसके अंदर में दस मंडल और आठ अष्टक, एक हजार आठ सूत हैं। इसके अंदर में सूतों का लेखन जो है ना, विश्वामित्र, वामदेव, अत्रि, भरद्वाज, वशिष्ठ और गृतस्थ प्रमुख के द्वारा किया गया। सारे ऋषि थे। विश्वामित्र ऋषि के बारे में आपने सुना होगा, वामदेव, अत्रि, भरद्वाज, वशिष्ठ ऋषि के बारे में सुना होगा, गृतस्थ के बारे में सुना होगा। तो इन सब ऋषियों के द्वारा में जो सूत की रचना की जाती है इन वेदों के अंदर। अर्थवेद की जो रचना है आर्थव नामक ऋषि के द्वारा की गई थी, ठीक है। इनके अंदर में इस जो अर्थवेद है इसके अंदर में औषधि का ज्ञान था, रोग निवारण का ज्ञान था, जादू टोना और जन्म मंत्र का रिलेटेड जो भी वर्णन है वो आपको मिल जाता है। ब्राह्मण ग्रंथों की जो रचना थी यज्ञों और कर्मकांडों को समझने के लिए किया गया। किस तरह के यज्ञ होते, कौन कौन से यज्ञ होते, कौन सा यज्ञ करवाना चाहिए, कौन से कर्मकांड से आप मुक्ति पा सकते हो, इसको समझने के लिए ब्राह्मण ग्रंथों की रचना की जाती है। उपनिषद में दार्शनिक विचारों का संग्रहण मिलता है। जितने भी उपनिषद बनाए गए ना, उपनिषद के अंदर में जो भी एक आइडियोलॉजिक होता है, आइडियोलॉजी होता है, विचारधारा होता है, उसके उससे रिलेटेड यहाँ पे चीजें आपको देखने के लिए मिल जाती है। ईश, कैन, अठ, मांड्युक, तेरणी, एतेरे, छादन्य, सौतेश्वर, ये जितने भी चीजें मिल दिख रहे ना, ये प्रमुख उपनिषद हैं। ये सारे ईश, केन, कंठ, मांडुक्य, तेरणीय, एतेरणे, ये सारे आपको उपनिषद हैंगे, ये सारे उपनिषद के तौर पे जाने जाते हैं और ये उपनिषद है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में आप सभी लोगों से पूछना चाहूँगा कि हमारे पूरे साहित्यिक स्रोत के अंदर में कितने उपनिषद आते हैं, कौन कौन से उपनिषद आते हैं, ये तो मैं बता रहा हूँ, कितने उपनिषद हैं ये बता बताइए। और क्या जो मैंने स्क्रीन पे यहाँ पे उपनिषद लिख रखा है, क्या कोई उपनिषद छूट गया है या लिखना है, ये मुझे बताइए कितने उपनिषद होते हैं। ठीक है, देखते हैं कितने स्टूडेंट को पता है। नहीं पता आपको गूगल कीजिए, किसी से पूछिए, क्या पता आपको पता। और पीछे के कई सारे वीडियोज में मैंने उपनिषद के बारे में बताया कि टोटल कितने उपनिषद होते हैं। भारत का जो प्रसिद्ध आदर्श वाक्य है सत्यमेव जयते, आपने सुना होगा, देखा होगा, सिक्कों पे, नोटों के ऊपर में देखा होगा सत्यमेव जयते, ये मुंडक उपनिषद से लिया गया है। यहाँ पे जो मुंडक उपनिषद है ना, इससे यहाँ पे लिया गया है सत्यमेव जयते। उपनिषद का जो शाब्दिक अर्थ होता है समीप बैठना, गुरु के समीप बैठकर ज्ञान प्राप्त करना, गुरु के पास बैठकर ज्ञान प्राप्त करना, यह उपनिषद का प्रमुख शाब्दिक अर्थ माना जाता है। ठीक है, वैदिक साहित्य के बाद सूत्र साहित्य की रचना की जाती है। वैदिक साहित्य जब हो जाता है, यहाँ पर रचना होगी वैदिक साहित्य के बाद, तो यहाँ पर सूत्र साहित्य की रचना होती है, जिसके अंदर में गृह सूत्र, कल्प सूत्र और धर्म सूत्र आ जाता है। गृह सूत्र गृहस्थ जीवन से संबंधित संस्कारों और कर्मकांडों का वर्णन करता है कि किस तरह से गृहस्थ आश्रम चलता है, गृहस्थ जीवन होता किस प्रकार का है, इसके बारे में आपको समझाता है। धर्म सूत्र जो होता है सामाजिक और धार्मिक जीवन के ऊपर प्रकाश डालता है कि आपका सामाजिक जीवन का दायित्व क्या है, किस प्रकार का आपका सामाजिक जीवन है, किस तरह से चलने वाला है, उसके बारे में आपको जानकारी देता है। वहीं पर अगर आप कल्प सूत्र की बात करते हो तो वैदिक कर्म कर्मकांडों के विधि विधान करने का वर्णन मिलता है कि किस प्रकार से आप वैदिक कर्मकांड है, जो भी यज्ञ पूजा पाठ किस तरह से करने वाले हो, इसके बारे में आपको यहाँ पे उसका वर्णन मिल जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। 200 ईसा से लेकर अगर आप बात करो 150 ईसा के अंदर में, तो मनुस्मृति और यज्ञवल्क्य स्मृति की यहाँ पे रचना होती है। मनुस्मृति और यज्ञवल्क्य, यज्ञवल्क्य इसके अंदर में यज्ञ करने की जितनी भी विधि थी, कौन कौन से यज्ञ थे, किस तरह का यज्ञ कहाँ पे किया जाता था, इसके बारे में यहाँ पे आपको जानकारी मिलता है। ठीक है, नारद, पराशर, बृहस्पति, कल्याण, गौतम, सर्वत्र हरीन, आग्री स्मृतियों के समय में ये अलग अलग स्मृतियां हैं, जैसे मनुस्मृति, यज्ञवल्लभ समिति, वहीं पर यहाँ पे नारद समिति, पारस समिति, बृहस्पति समिति, तो यहाँ पे अलग अलग स्मृतियां हैं जिनका अगर समय देखोगे ना तो 100 ईसा से लेकर 600 ईसा के पूर्व का माना जाता है कि इस टाइम के अंदर में इन स्मृतियों का निर्माण हुआ। नारद स्मृति के अंदर में गुप्त वंश के बारे में हमें जानकारी मिलता है। वहीं पर अगर आप मनुस्मृति उसके उस काल के राजनीतिक मनुस्मृति को अगर आप स्टडी करोगे तो उस काल की जो राजनीतिक, धार, सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक जो गतिविधियां थी, ढांचा किस प्रकार का था, उसके बारे में यहाँ पे आपको जानकारी मिल जाता है।
रामायण और महाभारत दोनों सर्वाधिक प्राचीन महाकाव्य के तौर पे जाने जाते हैं, सबसे बड़े और सबसे प्राचीन महाकाव्य के तौर पे देखे गए। वाल्मीकि के द्वारा रचित महा जो रामायण है वो सात खंडों में उपलब्ध है। इनके नाम है बालकांड, अयोध्या कांड, आरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, युद्ध कांड और उत्तरकांड। सात पार्ट के अंदर में उपलब्ध हो जाता है हमारा वाल्मीकि के द्वारा रचित रामायण, जिसको हम रामायण बोलते हैं। आपने सबने लॉकडाउन के अंदर में रामायण दोबारा देखा होगा और ये सातों पार्ट है, उनके कांड है जिसके अंदर में रामायण को डिवाइड किया जाता है। बालकांड जहाँ पे राम जी बालक के रूप में थे, अयोध्या कांड जब वो अयोध्या से बाहर जाते हैं, आरण्य कांड जब वो जंगल में जाकर वध करते हैं, किष्किंधा कांड जब वो किष्किंधा नगरी पहुंचते हैं, सुंदर कांड और युद्ध कांड जब युद्ध होता है, और उत्तरकांड जब उनके बच्चों का टाइम पीरियड शुरू होता है। तो ये सारी चीजें रहती हैं, ठीक है। तो ये सात अलग अलग पार्ट में रामायण को बांटा जाता है। वहीं पे हम बात करें महाभारत की रचना जो है महर्षि वेदव्यास ने करी थी। इसके अंदर में 6800 श्लोक थे। बाद में इसके श्लोकों की जो संख्या थी वो 24,000 हो गई और उसके बाद बढ़कर एक लाख श्लोकों की संख्या हो जाती है, जिसके बाद एक लाख श्लोकों की संख्या होने के कारण से इसको जय संहिता बोला जाता था। भारत के वंशज के होने के कारण से, क्योंकि इसके अंदर में जो पूरा कहानी बताई गई भारत के वंशजों के बारे में बताई गई, तो इसके कारण से इसका नाम भारत रखा गया। बाद में सहस्त्र संहिता रखा गया और आगे चल के यह महाभारत के नाम से जाना जाने लगा और आज हम इसको महाभारत के तौर पे जानते हैं, ठीक है। बारहवीं शताब्दी के अंदर में हेमचंद्र द्वारा लिखित परिपिष्टिक परि, परिशिष्ट पर्वन हैगा, जिसके अंदर में मौर्य काल के सम्राटों के बारे में जानकारी मिलती है। यहाँ पे हम अलग-अलग राइटर्स के बारे में बात करने वाले हैं और उनकी किताबों के बारे में बात करने वाले हैं, तो आपको थोड़ा सा याद रखना है कि किस राइटर के द्वारा में कौन सी किताब लिखी गई है और उसके अंदर में किसके बारे में जानकारी मिलती है। जो हेमचंद के द्वारा में किताब लिखी गई थी परिशिष्ट पर्वन, इसके अंदर में मौर्य काल के और सम्राटों के बारे में जानकारी मिलती है। मौर्य काल के कौन-कौन से सम्राट थे इसके बारे में आपको जानकारी मिल जाता है। नौवीं सदी के जो जैन ग्रंथ थे उसके अंदर में मगध, सातवाहन, शंख, गुप्त और कन्याकुब्ज था, उसके बारे में जानकारी मिलता है। तो इन जो अलग-अलग शासन काल रहे, अलग-अलग जो वंश थे, इसके बारे में आपको जानकारी जैन ग्रंथ, जैन धर्म के ग्रंथों से मिल जाता है। अर्थशास्त्र जो था वो चाणक्य के द्वारा रचित ग्रंथ है, जिसके अंदर में भारत का पहला राजनीतिक ग्रंथ, ग्रंथ के तौर पर उसको माना जाता है, जिसके अंदर में जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक स्थिति के बारे में जानकारी मिलती है मौर्य साम्राज्य का, कि मौर्य साम्राज्य की आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक स्थिति किस प्रकार की थी, ये आपको जानकारी कहाँ से मिल जाती है, तो चाणक्य के द्वारा लिखित अर्थशास्त्र नामक पुस्तक से आपको मिल जाती है। मुद्रा राक्षस इंपॉर्टेंट बुक है, जिसके अंदर में जिसको विशाखा दत्त ने पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के अंदर में लिखा था। मुद्रा राक्षस विशाखा दत्त के द्वारा लिखा गया था। इसके अंदर में चंद्रगुप्त मौर्य और उसके गुरु जो थे चाणक्य, उसके विषय में आपको जानकारी देखने के लिए मिल जाता है। चाणक्य कौन थे, चंद्रगुप्त मौर्य कौन थे, उसके बारे में आपको जानकारी मिलती है।
बारहवीं शताब्दी में पृथ्वीराज रासो नामक रचना जो थी चंद्राबाई ने किया था, चंद्राबाई दाई ने किया था। इसके अंदर में प्रतिहार वंश, चालुक्य वंश, परमार और चाणक्य चाहन्य वंश के बारे में आपको जानकारी मिल जाता है। दक्षिण भारत के जो भी वंश थे उसके बारे में यहाँ पे जानकारी मिलता है। ग्यारहवीं शताब्दी के अंदर में यहाँ पे हम बात करते हैं, ग्यारहवीं शताब्दी के अंदर में यहाँ पे हम बात करते हैं यहाँ पे विक्रम देव चरित्र के बारे में आता है, जो जो विलहन नामक कवि के द्वारा लिखा गया था। विक्रम देव चरित्र विलहन नामक कवि के द्वारा लिखा गया। इसके अंदर में चालुक्य नरेश विक्रमादित्य श्रेष्ठ षष्ठ के बारे में, जो छठे नंबर के विक्रमादित्य थे उनके बारे में जानकारी मिल जाता है। पृथ्वीराज विजय, पृथ्वीराज विजय करके एक रचना होती है जो कश्मीरी पंडित जैन के द्वारा लिखी जाती है, जिसके अंदर में पृथ्वीराज तृतीय के बारे में, जो थर्ड नंबर पे पृथ्वीराज आए थे उसके बारे में यहाँ पे जानकारी आपको मिल जाता है। तो इस पूरे जो लेसन के अंदर में, सॉरी, इस पूरे लेसन के अंदर में जो हमने पढ़ा, ये हमने ये देखा कि भारत का जानकारी का स्रोत क्या है, इतिहास किस प्रकार से, प्राचीन भारत का इतिहास और किस तरीके से हम उसको पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं, क्या चीज़ें हम पॉइंट आउट करके चलते हैं, आगे देखते हैं। तो ये चीज़ें हमने यहाँ पे बात करी, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें समझ में आती है आपको। यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूंगा, बट आप सभी व्यूवर्स से रिक्वेस्ट यही रहेगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम और अच्छे से वीडियो बना पाते हैं, आपके लिए और अच्छे से वीडियो लेकर आ पाते हैं। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा गोल है एक लाख सब्सक्राइबर को प्राप्त करने का, तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें, इस गोल को अचीव करवाएं हमें। और अगर आपको नोट्स चाहिए डायरेक्टली आप गूगल ब्लॉगर पे जा सकते हो, वहाँ से आपको नोट्स मिल जाएगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए ये रहेगा कि आप अगर एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अच्छा नंबर लाना चाहते हो, तो लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस जरूर देखें। लास्ट फाइव ईयर की एक वीडियो से आपका पूरा जो सिलेबस है वो कवर हो जाएगा विदाउट एनी प्रॉब्लम। 99% जो आपका सिलेबस है ना, एक वीडियो को देखने के बाद ही क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। कोई डाउट, कंफ्यूजन, कुछ भी तरह का, किसी भी तरह का क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन को रेज कर सकते हो। चलिए यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Bye bye, take care, all the best.